नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi Study IQ GK पर। आज मैं आपके लिए February 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट 200 current affairs के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के लिए हैं, वही क्वेश्चन लिए हैं जो क्वेश्चन आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस स्मार्टफोन कंपनी ने इसरो की नाविक तकनीक का उपयोग करने की घोषणा की है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी शॉमी। शॉमी जिसे कि एमआई के नाम से भी जाना जाता है, इस स्मार्टफोन कंपनी ने इसरो की नाविक तकनीक का उपयोग करने की घोषणा की है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है नाविक तकनीक की। जैसे फ्रेंड्स हम जीपीएस यूज़ करते हैं लोकेशन देखने के लिए, वैसे ही फ्रेंड्स हम नाविक तकनीक का यूज़ करेंगे। जीपीएस में अभी फ्रेंड्स क्या होता है कि गूगल की टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, बट अभी जो नाविक तकनीक है इसमें इसरो की टेक्नोलॉजी यूज़ होगी। और जो जो शॉमी कंपनी है इसने ये डिसाइड किया है कि ये नाविक तकनीक को अपने फ़ोन में यूज़ करेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है इसरो की। इसरो का फुल फॉर्म होता है Indian space research organisation. Hindi में फुल फॉर्म होता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु शहर में है जो कि कर्नाटक राज्य में है। और इसरो के संस्थापक हैं विक्रम साराभाई। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष वो हैं के सिवन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, धन लक्ष्मी बैंक के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन डी सुनील गुरबख्शानी। सुनील गुरबख्शानी को धन लक्ष्मी बैंक का नया एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे ना धन लक्ष्मी बैंक की बात हुई है। धन लक्ष्मी बैंक की जो स्थापना है 1927 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर केरल राज्य के त्रिशूर शहर में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी 24 February. 24 February को हर साल केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस की बात हुई है, इसे हम सेंट्रल एक्साइज डे भी कहते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको February महीने के current affairs करवा रहा हूँ, तो February महीने के जितने भी महत्वपूर्ण दिवस हैं एक बार मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। एक February को भारतीय तटरक्षक दिवस मनाया गया है, दो February को विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया है, चार February को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया है, तेरह February को विश्व रेडियो दिवस मनाया गया है, बीस February को विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया गया है, इक्कीस February को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया है और अट्ठाईस February को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हाल ही में आईसीसी ने किस देश के खिलाड़ी अल बलूशी पर सात साल का बैन लगाया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए ओमान। ओमान देश के खिलाड़ी हैं अल बलूशी। इस पर आईसीसी ने सात साल का बैन लगाया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड, जितने भी मैं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ सब अपने आप में क्वेश्चन है और exam में पूछे गए हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना आईसीसी की बात हुई है। आईसीसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। हिंदी में फुल फॉर्म होता है अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। आईसीसी का मोटो होता है क्रिकेट फॉर गुड। ये आपने याद रखना, exam के लिए इंपॉर्टेंट है। आईसीसी की स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। आईसीसी का जो हेडक्वार्टर है दुबई शहर में है, दुबई यूएई देश में है। यूएई का फुल फॉर्म है यूनाइटेड अरब अमीरात। और आईसीसी के वर्तमान में अध्यक्ष शशांक मनोहर हैं और आईसीसी के सीईओ हैं मनु साहनी। और फ्रेंड्स, यहाँ पे ओमान देश की भी बात हुई है। ओमान जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है। ओमान की राजधानी मस्कट है और ओमान की करेंसी रियाल है। और आपने याद रखना है अल बलूशी जो कि ओमान देश के हैं, इस पर आईसीसी ने सात साल का बैन लगाया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हाल ही में लोसर उत्सव को कहाँ मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश राज्य में। हिमाचल प्रदेश राज्य में लोसर उत्सव को मनाया गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हिमाचल प्रदेश राज्य की बात हुई है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है। यहाँ के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं जो कि बीजेपी पार्टी से हैं और यहाँ के गवर्नर का नाम है बंडारू दत्तात्रेय। और हिमाचल प्रदेश की लोकसभा में चार सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं और विधानसभा में सिक्सटी एट सीटें हैं। और हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं लिंगप्पा नारायण। ये आपने याद रखना है, लिंगप्पा नारायण यहाँ के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हाल ही में कैथरीन जॉनसन का निधन हुआ है, वह कौन थी? सही आंसर है ऑप्शन बी नासा की गणितज्ञ। हाल ही में कैथरीन जॉनसन का निधन हुआ है, वह नासा की गणितज्ञ थी। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना बात हुई है नासा की। नासा का फुल फॉर्म होता है national aeronautics and space administration. Hindi में फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन। नासा की स्थापना 29 जुलाई 1958 को हुई थी। नासा का मोटो है for the benefit of all. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नासा का मुख्यालय जो कि वाशिंगटन डीसी में है और वाशिंगटन डीसी यूएसए में है, यानी अमेरिका में है। और वर्तमान में अध्यक्ष हैं जिम ब्रिडस्टाइन, ये नाम भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। एनएचपीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए अभय कुमार। अभय कुमार जो है एनएचपीसी के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है एनएचपीसी। एनएचपीसी का फुल फॉर्म होता है national hydro electric power corporation. और फ्रेंड्स, ये जो एनएचपीसी है इसका अब नाम हो गया हुआ है एनएचपीसी लिमिटेड, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और एनएचपीसी की स्थापना हुई थी 1975 में। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एनएचपीसी का हेडक्वार्टर जो कि फरीदाबाद शहर में है। फरीदाबाद कहाँ पे है? हरियाणा राज्य में स्थित है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं इस वीडियो में मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 200 current affairs के क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। ये current affairs के क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर किसी भी exam की आप तैयारी कर रहे हो ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये सभी के सभी बिल्कुल डिटेल में पढ़ना है, अगर आपको जैसे पीडीएफ की जरूरत होती है तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, मेरे वेबसाइट पे आ जाना है। वेबसाइट का नाम है W W W dot Ravi study I Q G K, Ravi study I Q G K dot com. यहाँ पे आके फ्रेंड्स आप ये पढ़ सकते हो और साथ में जो मैंने एक्सप्लेनेशन किया है वहाँ पे ऑलरेडी लिखा है। तो वेबसाइट का नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com. यहाँ पे आके आप पूरे के पूरे क्वेश्चंस पढ़ सकते हो। और फ्रेंड्स जब मैं आपको ये 200 क्वेश्चन करवा दूंगा इस वीडियो में, एक बार फिर से 200 क्वेश्चन रिवीजन भी करवा दूंगा ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाए और याद भी हो जाए। लास्ट में मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट भी रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व एनजीओ दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 27 February. 27 February को हर साल विश्व एनजीओ दिवस के रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है एनजीओ। एनजीओ का फुल फॉर्म होता है नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में फुल फॉर्म होता है इसका गैर सरकारी संगठन, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत और किस देश के बीच संयुक्त वायुसेना अभ्यास इंद्रधनुष शुरू हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए ब्रिटेन। भारत और ब्रिटेन देश के बीच संयुक्त वायुसेना अभ्यास इंद्रधनुष शुरू हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है वायुसेना की। वायुसेना को हम इंडियन एयरफोर्स भी बोलते हैं और भारतीय वायुसेना की जो स्थापना है 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी। ये आपने याद रखना है, 8 अक्टूबर 1932 को भारतीय वायुसेना की स्थापना हुई थी और हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। और वायुसेना का, भारतीय वायुसेना का मुख्यालय नई दिल्ली शहर में स्थित है और वायुसेना के अध्यक्ष हैं air chief marshal R K S Bhadauria, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, आरबीआई ने किस बैंक को बिना अनुमति के नई शाखाओं को खोलने की मंजूरी दे दी है? सही आंसर है option D Bandhan bank. RBI ने बंधन बैंक को बिना अनुमति के नई शाखाओं खोलने की मंजूरी दे दी है। फ्रेंड्स पहले बंधन बैंक के ऊपर बैन लगा हुआ था, लेकिन आरबीआई ने अब इस बैन को हटा दिया है और जो बंधन बैंक है अब बिना अनुमति के कहीं पर भी अपनी ब्रांचेस या शाखाएं खोल सकता है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना आरबीआई की बात हुई है, भारत में जितने भी बैंक्स होते हैं उसे आरबीआई रेगुलेट करता है। फ्रेंड्स यहाँ पे आरबीआई की बात हुई है, आरबीआई का फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और हिंदी में हम बोलते हैं भारतीय रिजर्व बैंक। और आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। और आपसे exam में पूछा जाता है आरबीआई का हेडक्वार्टर, फ्रेंड्स ये मुंबई शहर में है। और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, ये नाम आपने याद रखना है, शक्तिकांत दास वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जिसे कि हम नेशनल साइंस डे भी बोलते हैं, कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 28 February. 28 February को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पीवी सिंधु को किस राज्य ने अपने एंटी करप्शन हेल्पलाइन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश राज्य ने पीवी सिंधु को अपने एंटी करप्शन हेल्पलाइन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है पीवी सिंधु की। पीवी सिंधु भारत की बैडमिंटन खिलाड़ी है, महिला बैडमिंटन खिलाड़ी है। और यहाँ पे आंध्र प्रदेश राज्य की बात हुई है। आंध्र प्रदेश राज्य की राजधानी अमरावती और हैदराबाद है। यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी। और वाई एस जगनमोहन रेड्डी जो है ये Y S R Congress party से हैं। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर का नाम है विश्वभूषण हरिचंदन, ये आपने याद रखना है। और यहाँ के जो फ्रेंड्स उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है जितेंद्र कुमार महेश्वरी, ये भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अभिषेक सिंह को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी वेनेजुएला। वेनेजुएला देश में अभिषेक सिंह को भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे वेनेजुएला देश आया है। वेनेजुएला की राजधानी जो है कैराकस है, ठीक है। और इस यहाँ की जो करेंसी है वो है वेनेजुएला बॉलीवर, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस कंपनी को राम मन-, राम मंदिर निर्माण की जिम्मेदारी मिली है? सही आंसर इसका option B L N T. L N T company को राम मंदिर निर्माण की जिम्मेदारी मिली है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो एल एन टी कंपनी है इसका जो फुल फॉर्म है वो है लार्सन एंड टॉब्रो, ठीक है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर ने एससीओ की नौवीं सु-, नौवीं रक्षा और सुरक्षा विशेषज्ञ कार्यकारी समूह की बैठक की मेजबानी करी है? सही आंसर है ऑप्शन डी इस्लामाबाद। पाकिस्तान देश की राजधानी है इस्लामाबाद। इसने एससीओ की नौवीं रक्षा और सुरक्षा विशेषज्ञ कार्यकारी समूह की बैठक की मेजबानी करी है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है एससीओ। एससीओ का फुल फॉर्म होता है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में फुल फॉर्म होता है शंघाई सहयोग संगठन। और एससीओ की स्थापना जो हुई थी फ्रेंड्स ये 15 जून 2001 को हुई थी, ये आपने याद रखना है। और इसका जो फ्रेंड्स मुख्यालय है यानी हेडक्वार्टर है वो बीजिंग शहर में है। अब बीजिंग कहाँ पर है? चीन देश में है। और एससीओ के जो महासचिव हैं उनका नाम है व्लादिमीर नोरोव। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हिंदी भाषा में आस्क दिशा चैटबॉट किसने शुरू किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए आईआरसीटीसी। आईआरसीटीसी ने हिंदी भाषा में आस्क दिशा चैटबॉक्स को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ट्विटर पर सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी विराट कोहली। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं विराट कोहली। इन ये ट्विटर पर सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। और फ्रेंड्स ये ट्विटर जो है ये सोशल नेटवर्किंग साइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एम वेंकैया नायडू ने पुस्तक डेथ एंड इनसाइड स्टोरी का विमोचन किया है, इसके लेखक कौन है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी सदगुरु। सदगुरु जो है ये डेथ एंड इनसाइड स्टोरी पुस्तक के लेखक हैं और इस पुस्तक का जो विमोचन है एम वेंकैया नायडू ने किया है, जो कि हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने छात्रों के लिए जगन्नाथ वासुदेव योजना को शुरू किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके exam के लिए। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश राज्य की सरकार ने छात्रों के लिए जगन्नाथ वासुदेव योजना को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जावेद अशरफ को किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए फ्रांस। फ्रांस देश में जावेद अशरफ को भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है फ्रांस देश की। फ्रांस की राजधानी है पेरिस। फ्रांस की जो कैपिटल है फ्रेंड्स वो यूरो है और फ्रैंक है, ये दोनों करेंसी चलती है यहाँ पे। किस देश ने सभी महिलाओं को मुफ्त सैनिटरी उत्पाद देने की घोषणा करी है? सही आंसर है ऑप्शन डी स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड देश ने सभी महिलाओं को मुफ्त सैनिटरी उत्पाद देने की घोषणा करी है। और फ्रेंड्स यहाँ पे स्कॉटलैंड देश आया है। स्कॉटलैंड देश की राजधानी एडिनबर्ग है और यहाँ की जो करेंसी है वो पाउंड स्टर्लिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का पहला प्रोटीन दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 27 February. 27 February को भारत का पहला प्रोटीन दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सबसे ज्यादा फिल्मों को एडिट करके किसने अपना नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी श्रीकर प्रसाद। श्रीकर प्रसाद ने सबसे ज्यादा फिल्मों को एडिट करके अपना नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया है। ये क्वेश्चन भी आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्रेंड्स इसके बाद जो मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ वो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, वतन को जानो कार्यक्रम का उद्घाटन कहां पर हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में वतन को जानो कार्यक्रम का उद्घाटन किया गया है। फ्रेंड्स ये जम्मू कश्मीर जो है भारत का केंद्र शासित प्रदेश है और जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के जो प्रेजेंट में उपराज्यपाल है उनका नाम गिरीश चंद्र मुर्मू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सतत विकास लक्ष्य सम्मेलन 2020 का आयोजन कहां पर हुआ है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी असम। असम राज्य में सतत विकास लक्ष्य सम्मेलन 2020 का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स 2020 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए सुपर थर्टी। सुपर थर्टी ने बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स 2020 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ने दिव्यांगों को ट्रेनिंग देने के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? सही आंसर इसका option D SBI bank. SBI bank के साथ माइक्रोसॉफ्ट ने दिव्यांगों को ट्रेनिंग देने के लिए समझौता किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की बात हुई है। माइक्रोसॉफ्ट जो है अमेरिका की कंपनी है, इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है।
जो कि अमेरिका देश में है। और फ्रेंड्स माइक्रोसॉफ्ट के जो संस्थापक हैं बिल गेट्स और पॉल एलन हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स एसबीआई बैंक की बात हुई है। एसबीआई बैंक का फुल फॉर्म है state bank of India, Hindi में भारतीय स्टेट बैंक कहते हैं। इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई शहर में है। और एसबीआई बैंक का पुराना नाम है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया और वर्तमान में वर्तमान में अध्यक्ष हैं रजनीश कुमार। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टैगलाइन एसबीआई बैंक का, वो है the banker to every Indian. Next question कर लेते हैं, किस देश ने संयुक्त राष्ट्र के अधिकार प्रस्ताव से खुद को अलग किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए श्रीलंका। श्रीलंका देश ने संयुक्त राष्ट्र के अधिकार प्रस्ताव से खुद को अलग कर लिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना श्रीलंका देश की बात हुई है। श्रीलंका हमारा पड़ोसी देश है। श्रीलंका की राजधानी है कोलंबो और श्री जयवर्धनपुरे कोट्टे। और यहाँ की जो फ्रेंड्स करेंसी है वो है श्रीलंकाई रुपया, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है। संयुक्त राष्ट्र को हम यूनाइटेड नेशन भी कहते हैं और यूएन भी कहते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को और इसका जो इसके सदस्य देश हैं 193 और इसका जो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क शहर में है जो कि यूएसए देश में है और वर्तमान में अध्यक्ष हैं एंटोनियो गुटेरस। भारत के किस रेलवे स्टेशन पर एक स्क्वाट मशीन को लगाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए आनंद विहार, जो कि नई दिल्ली रेलवे स्टेशन का ही हिस्सा है। आनंद विहार यानी नई दिल्ली में रे-, रेलवे स्टेशन पर एक स्क्वाट मशीन को लगाया गया है। फ्रेंड्स ये स्क्वाट मशीन एक स्पेशल तरह का मशीन है। इसमें क्या होगा कि आपको फ्री में प्लेटफॉर्म टिकट मिलेगा, लेकिन आपको इसके सामने खड़े होके उठक बैठक करना पड़ेगा, तभी आपको फ्री में प्लेटफॉर्म टिकट दिया जाएगा। और नई दिल्ली के पास जो आनंद विहार रेलवे स्टेशन है यहाँ पर इसको लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, वाहनों के लिए यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य जो है इसने वाहनों के लिए यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, दुनिया के दूसरे सब दुनिया के दूसरे सबसे युवा अरबपति कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए रितेश अग्रवाल। रितेश अग्रवाल जो हैं ये दुनिया के दूसरे सबसे युवा अरबपति बने हैं। फ्रेंड्स ये जो रितेश अग्रवाल हैं, ओयो होटल्स का नाम सुना होगा या ओयो रूम्स का नाम आपने सुना होगा, इस हो-, इस कंपनी के मालिक हैं रितेश अग्रवाल। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व चिंतन दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 22 फरवरी। 22 फरवरी को विश्व चिंतन दिवस के रूप में मनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। W B R golden era of Bollywood सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी मनोज कुमार। मनोज कुमार को W B R golden era of Bollywood सम्मान से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल ने किसे अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी विजय आडवाणी। विजय आडवाणी को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। एएफपी का कैटवेब पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए सौरभ त्यागी। सौरभ त्यागी ने एएफपी का कैटवेब पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आईबीए एआईबीए विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए रूस देश। रूस देश जो है ये एआईबीए विश्व कप की मेजबानी करेगा। यहाँ पे एआईबीए आया है, इसका फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन। यहाँ पे रूस देश आया है। रूस देश की राजधानी मॉस्को है और यहाँ की करेंसी है रूबल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेचर रैंकिंग इंडेक्स 2020 में कौन शीर्ष पर रहा है? सही आंसर इसका option A C S I R. C S I R जो है ये नेचर रैंकिंग इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने अपने स्कूलों में पॉक्सो सेल स्थापित करने की घोषणा करी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी बिहार। बिहार राज्य की सरकार ने अपने स्कूलों में पॉक्सो सेल स्थापित करने की घोषणा करी है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है पॉक्सो। पॉक्सो का फुल फॉर्म होता है protection of children for sexual offences और इस सेल की स्थाप, की स्थापना करने की घोषणा करी है बिहार राज्य की सरकार ने। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी नई दिल्ली। नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन को आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पीएम किसान मोबाइल ऐप का शुभारंभ किसने किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर ने पीएम किसान मोबाइल ऐप का शुभारंभ किया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के पहले तैरते घाट का उद्घाटन कहां पर हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन डी गोवा। गोवा राज्य में भारत के पहले तैरते घाट का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, चौंतीसवां कान ओपन शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता है? सही आंसर है इसका option A D Gukesh. D Gukesh ने चौंतीसवां कान ओपन शतरंज टूर्नामेंट को जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, रीक मचार किस देश के नए उपराष्ट्रपति बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए दक्षिण सूडान। दक्षिण सूडान देश के नए उपराष्ट्रपति बने हैं रीक मचार। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा देश 2022 की राष्ट्रमंडल निशानेबाजी और तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। भारत देश जो है 2022 की राष्ट्रमंडल निशानेबाजी और तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके exam के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने एक भारत श्रेष्ठ भारत क्लब की स्थापना करी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए तेलंगाना। तेलंगाना राज्य की सरकार ने एक भारत श्रेष्ठ भारत क्लब की स्थापना करी है। ये क्वेश्चन भी आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्रेंड्स, मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि मेरा current affair का चैनल लॉन्च हो गया है। Current affair चैनल का नाम है Ravi study I Q G K two point zero. Ravi study I Q G K two point zero। यहाँ पे फ्रेंड्स डेली current affair की वीडियो आती है सुबह चार बजे। बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का current affair पढ़ाया जाता है, तो आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए Ravi study I Q G K two point zero को। रेस 2020 शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए नई दिल्ली। नई दिल्ली शहर में रेस 2020 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति चितस्टू वतनबे का निधन हुआ है, वह किस देश के थे? सही आंसर है ऑप्शन बी जापान देश के। जापान देश के थे सब दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति चितस्टू वतनबे जिनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एस ई आर बी महिला उत्कृष्टता पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर इसका option D doctor Niti Kumar. Doctor Niti Kumar ने एस ई आर बी महिला उत्कृष्टता पुरस्कार को जीता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार रैगिंग के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य जो है ये हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार रैगिंग के मामले में शीर्ष स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, हाल ही में जारी world wide educating for the future index में भारत कौन से स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन ए पैंतीसवें स्थान पर रहा है। हाल ही में जारी world wide educating for the future index में भारत जो है पैंतीसवें स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने थाई मांगुर मछली के उत्पादन केंद्रों को समाप्त करने की घोषणा करी है? सही आंसर है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य की सरकार ने थाई मांगुर मछली मछली के उत्पादन केंद्रों को समाप्त करने की घोषणा करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है आपके exam के लिए। मिस दीवा यूनिवर्स 2020 का ताज किसने जीता है? सही आंसर है इसका option A Adeline Castelino. Adeline Castelino ने मिस दीवा यूनिवर्स 2020 का ताज जीता है।
किस देश के पूर्व राष्ट्रपति होस्नी मुबारक का निधन हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए मिस्र देश। मिस्र देश के पूर्व राष्ट्रपति होस्नी मुबारक का निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसने टॉप फसल कीमतों की निगरानी के लिए M I E W S portal को लॉन्च किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी हरसिमरत कौर बादल। हरसिमरत कौर बादल ने टॉप फसल कीमतों की निगरानी के लिए M I E W S portal को लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, व्हाट्सएप चैट बॉक्स का इस्तेमाल करने वाली पहली बीमा कंपनी कौन सी बनी है? सही आंसर इसका option A Bharti AXA. Bharti AXA जो है ये व्हाट्सएप चैट बॉक्स का इस्तेमाल करने वाली पहली, पहली इंश्योरेंस कंपनी यानी बीमा कंपनी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एस एन श्री, श्रीवास्तव को किस शहर का नया कमिश्नर नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। नई दिल्ली शहर के नए कमिश्नर बने हैं एस एन श्रीवास्तव। किसे विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी जाधव पायेंगे। जाधव पायेंगे को विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, ये जो पुरस्कार वाले क्वेश्चन होते हैं exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य ने उड़ान के तहत पहली हेलीकॉप्टर सेवा को शुरू किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य ने उड़ान के तहत पहला हेलीकॉप्टर सेवा को शुरू किया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है उड़ान। उड़ान का फुल फॉर्म होता है उड़े देश का आम नागरिक। विश्व रेडियो दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 13 फरवरी। 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी अहमदाबाद। अहमदाबाद शहर में दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है और इसका नाम जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के नाम पे रखा जाएगा। विश्व की तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी हिंदी। हिंदी जो है विश्व की तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा बनी है। फ्रेंड्स, नंबर वन पे इंग्लिश है, नंबर दो पे चाइनीज मैंडेरियन है और नंबर तीन पे हिंदी है, जो कि तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है पूरे विश्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए नित्य गोपाल दास। नित्य गोपाल दास जो है ये राम मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष बने हैं।
FATF ने किस देश को ग्रे लिस्ट में बनाए रखने का फैसला किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए पाकिस्तान। पाकिस्तान देश को FATF ने ग्रे लिस्ट में बनाए रखने का फैसला किया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है FATF। FATF का फुल फॉर्म है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स और हिंदी में FATF का फुल फॉर्म होता है वित्तीय कार्रवाई कार्यदल, ठीक है। और इसकी स्थापना 1989 को हुई थी। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका मुख्यालय जो कि पेरिस शहर में है और पेरिस कहाँ पे है? फ्रांस देश में है। और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं जियांगमिन लियो। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश की सेना ने दुनिया का पहला बुलेट प्रूफ हेलमेट विकसित किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी भारत। भारत देश की सेना ने दुनिया का पहला बुलेट प्रूफ हेलमेट को विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम किसके नाम पर रखा गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी सुषमा स्वराज। सुषमा स्वराज के नाम पर प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर रखा गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, यूएई के अगले क्रिकेट निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है option C Robin Singh. Robin Singh को यूएई का अगला क्रिकेट निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी 19 फरवरी को। 19 फरवरी को मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस के रूप में मनाया गया है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ शुरू हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए उड़ीसा राज्य। उड़ीसा राज्य में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स शुरू हुए हैं। किस देश ने फिलिप बार्टन को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी ब्रिटेन। ब्रिटेन देश ने फिलिप बार्टन को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ऋषि सुनक किस देश के नए वित्त मंत्री बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी ब्रिटेन। ब्रिटेन देश के नए वित्त मंत्री बने हैं ऋषि सुनक। फ्रेंड्स, यहाँ पे ब्रिटेन देश की बात हुई है, राजधानी इसकी लंदन है और यहाँ की जो करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग है। किस कंपनी ने भूषण पावर का अधिग्रहण किया है? सही आंसर है option D JSW steel. JSW steel company ने भूषण पावर का अधिग्रहण किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, IDSA का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए मनोहर पर्रिकर। मनोहर पर्रिकर के नाम पे IDSA का नाम बदलकर रखा गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना वर्ड आया है IDSA। फ्रेंड्स, जितने भी जो नाम चेंज वाले क्वेश्चन है ना exam के लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। वर्ड आया है IDSA, इसका फुल फॉर्म है institute for defence studies and analysis. फिर से बता देता हूँ, institute for defence studies and analysis जो है IDSA का फुल फॉर्म होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सरबवीर सिंह को किस कंपनी का नया सीईओ बनाया गया है? सही आंसर इसका option A Policy Bazaar. Policy Bazaar company का नया सीईओ बनाया गया है सरबवीर सिंह को। स्पाइस जेट के नए सीईओ सीओओ कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी शिल्पा भाटिया। शिल्पा भाटिया जो है स्पाइस जेट के नए सीओओ नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने हवाई अड्डों पर ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगा दिया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए भारत। भारत देश ने सभी हवाई अड्डों पर ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगा दिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स, आपको ये पता होना चाहिए कि जो भारत में जितने भी एयरपोर्ट्स हैं उसे एएआई रेगुलेट करता है। एएआई का फुल फॉर्म होता है airports authority of India, Hindi में फुल फॉर्म होता है भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1995 को और इसका जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली शहर में है और इसके जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में अरविंद सिंह हैं, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य ने पहले दिशा पुलिस स्टेशन को लॉन्च किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश राज्य की सरकार ने पहले दिशा पुलिस स्टेशन को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, the thin mind map book पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? सही आंसर है ऑप्शन सी धर्मेंद्र राय। धर्मेंद्र राय जो है ये the thin mind map पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने ड्रग माफिया से निपटने के लिए योद्धव मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी केरल। केरल राज्य की सरकार ने ड्रग माफिया से निपटने के लिए योद्धव मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, जेफ बेजोस ने कितने बिलियन डॉलर के बेजोस अर्थ फंड की शुरुआत करी है? सही आंसर है ऑप्शन ए 10। जेफ बेजोस जो कि अमेजन कंपनी के मालिक हैं, इन्होंने 10 बिलियन डॉलर के बेजोस अर्थ फंड की शुरुआत करी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 4 फरवरी। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, विशाल रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो का 11वां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए लखनऊ शहर में। लखनऊ शहर में विशाल रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो का 11वां संस्करण आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा देश राष्ट्रमंडल का चौवनवां सदस्य बना है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी मालदीव। मालदीव देश जो है ये राष्ट्रमंडल का चौवनवां सदस्य देश बना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। कोल इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए प्रमोद अग्रवाल। प्रमोद अग्रवाल जो हैं ये कोल इंडिया के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। टोक्यो ओलंपिक में भारत के सद्भावना राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी सौरव गांगुली। सौरव गांगुली को टोक्यो ओलंपिक में भारत का सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आईबीएम जो कि अमेरिका की कंपनी है, इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। आईबीएम के नए सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए अरविंद कृष्णन। अरविंद कृष्णन को आईबीएम का नया सीईओ बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बंगाल, जिसे कि सीएबी भी कहते हैं, के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए अभिषेक डालमिया। अभिषेक डालमिया जो है ये क्रिकेट एसोसिएशन बंगाल, जिसे कि हम सीएबी भी कहते हैं, के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। जेएसडब्ल्यू स्टील का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए ऋषभ पंत। ऋषभ पंत को जेएसडब्ल्यू स्टील का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। मोहम्मद अल्लावी को किस देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी इराक। इराक देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है मोहम्मद अल्लावी को। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश ने टिड्डियों के संकट से उबरने के लिए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों। टिड्डियां एक प्रकार के कीड़े हैं, कीड़े होते हैं उड़ने के लिए, उड़ने वाले, और ये फसल को बर्बाद कर देते हैं। ठीक है, तो टिड्डियों के संकट से उबरने के लिए पाकिस्तान और सोमालिया ने राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अटलांटिक महासागर को तैरकर पार करने वाली बधिर व्यक्ति कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए ओब्रायन। ओब्रायन जो है ये अटलांटिक महासागर को तैरकर पार करने वाली बधिर व्यक्ति बनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पेन गौरी लंकेश अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए यूसुफ जमील। यूसुफ जमील को पेन गौरी लंकेश अवार्ड से सम्मानित किया गया है। वीवर्क का नया सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए संदीप मथारानी। संदीप मथारानी जो है ये वीवर्क कंपनी के नए सीईओ नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आईसीसी अंडर 19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप किसने जीता है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी बांग्लादेश। बांग्लादेश देश की टीम ने आईसीसी अंडर 19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप को जीता है। फ्रेंड्स ये बांग्लादेश जो था विजेता टीम थी, उप विजेता टीम जो थी वो भारत थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, आईसीसी वुमेन चैंपियनशिप ट्रॉफी किसने जीती है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने आईसीसी वुमेन चैंपियनशिप ट्रॉफी को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जलवायु परिवर्तन पर वैश्विक बैठक की मेजबानी किस राज्य ने की है? सही आंसर है ऑप्शन ए केरल राज्य ने। केरल राज्य ने जलवायु परिवर्तन पर वैश्विक बैठक की मेजबानी करी है। कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी को आधिकारिक नाम क्या दिया गया है? सही आंसर इसका option A Covid nineteen. Corona virus से होने वाली बीमारी को आधिकारिक नाम जो है कोविड नाइन्टीन दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एयर इंडिया का नया सीएमडी किसे बनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी राजीव बंसल। राजीव बंसल को एयर इंडिया का नया सीएमडी नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने प्यार का पौधा अभियान को शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए बिहार। बिहार राज्य की सरकार ने प्यार का पौधा अभियान शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अंबाला शहर के बस स्टैंड का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन ए सुषमा स्वराज। सुषमा स्वराज के नाम पर अंबाला शहर के बस स्टैंड का नाम रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, नई दिल्ली में थल सेना भवन का शिलान्यास किसने किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए राजनाथ सिंह। वर्तमान में हमारे देश के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। इन्होंने नई दिल्ली में थल सेना भवन के शिलान्यास शिलान्यास किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे थल सेना की बात हुई है। थल सेना को हम इंडियन आर्मी भी कहते हैं। थल सेना को हम इंडियन आर्मी भी कहते हैं। यहाँ पर लिख देता हूँ इंडियन आर्मी भी कहते हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि थल सेना का जो मोटो होता है ना, वो होता है सर्विस बिफोर सेल्फ। और थल सेना की जो स्थापना है 1 अप्रैल 1895 को हुई थी और हर साल 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में स्थित है। और वर्तमान में थल सेना के अध्यक्ष हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। और आपको ये पता होना चाहिए कि थल सेना के उप सेना प्रमुख हैं लेफ्टिनेंट जनरल एस के सैनी और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं यानी सीडीएस हैं विपिन रावत। ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर आयोजित हुआ है? सही आंसर इसका option, option A Britain. Bharat और ब्रिटेन देश की सेना के बीच अजय वॉरियर संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया गया है, यह आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में सेलम क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य में सेलम क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, गो एयर का नया सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी विनय दुबे। विनय दुबे जो है ये गो एयर के नए सीईओ नियुक्त किए हैं, नियुक्त हुए हैं। फ्रेंड्स मैं आपको गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि मेरा जो वेबसाइट है लॉन्च हो गया है। वेबसाइट का नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com, ठीक है। W W W dot Ravi study I Q G K dot com जो है ये मेरे वेबसाइट का नाम है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर की पुलिस ने ऑपरेशन नकेल को लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी गाजियाबाद। गाजियाबाद शहर की पुलिस ने ऑपरेशन नकेल को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ब्रांड मूल्य में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी करने वाला बैंक कौन सा बना है? सही आंसर है option C IndusInd bank. IndusInd bank जो है ये ब्रांड मूल्य में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी करने वाला बैंक बना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी विराट कोहली। विराट कोहली जो है ये भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी बने हैं और विराट कोहली विराट कोहली भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में प्रवासी प्रजाति पर यूएन के कॉप थर्टीन सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी गुजरात। गुजरात राज्य में प्रवासी प्रजाति पर यूएन के कॉप थर्टीन सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, टाटा सर्व टाटा टेली सर्विसेज ने किस कंपनी में विलय की घोषणा करी है? सही आंसर है option A Bharti Airtel. Tata tele services ने भारती एयरटेल में विलय की घोषणा करी है। किस राज्य में रन फॉर इंडिया टी कार्यक्रम का आयोजन हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य में रन फॉर इंडिया टी कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। किस देश ने भाषा आंदोलन के शहीदों की याद में शहीद दिवस मनाया है? सही आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। बांग्लादेश देश ने भाषा आंदोलन के शहीदों की याद में शहीद दिवस मनाया है। फ्रेंड्स ये जो बांग्लादेश है ये हमारा पड़ोसी देश है और भारत के साथ सबसे लंबी सीमा बनाता है, ठीक है। और इसकी राजधानी ढाका है और यहाँ की करेंसी टका है और यहाँ के जो प्रधानमंत्री है उनका नाम शेख हसीना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 2021 जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है इसका ऑप्शन ए भारत देश। भारत देश जो है 2021 जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा।
किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडर के लिए अलग पहचान पत्र जारी करने की घोषणा करी है? आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान। राजस्थान राज्य की सरकार ने ट्रांसजेंडर के लिए अलग पहचान पत्र जारी करने की घोषणा करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एनएसआईएल का नया अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर इसका option A G Narayanan. G Narayanan जो है ये एनएसआईएल के नए अध्यक्ष बने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है एनएसआईएल। एनएसआईएल का फुल फॉर्म होता है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड और इसकी स्थापना जो हुई थी 6 मार्च 2019 को हुई थी, ये आपने याद रखना है। और इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है बेंगलुरु शहर में है, बेंगलुरु शहर में इसका हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने कोरोना वायरस को राज्य आपदा घोषित किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए केरल राज्य। केरल राज्य की सरकार ने कोरोना वायरस को राज्य आपदा घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के किस शहर को यूनेस्को ने विश्व धरोहर का प्रमाण पत्र दिया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सही आंसर है इसका ऑप्शन सी जयपुर। जयपुर शहर को यूनेस्को ने विश्व धरोहर का विश्व धरोहर का प्रमाण पत्र दिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना यूनेस्को आया है। यूनेस्को का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation और फ्रेंड्स हिंदी में फुल फॉर्म होता है संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन। और इसकी जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स वो 4 नवंबर 1946 को हुई थी और इसका जो मुख्यालय है फ्रेंड्स वो पेरिस में है जो कि फ्रांस देश में है और अध्यक्ष हैं आंद्रे अजोले। यह आपने याद रखना है जो मैंने आपको यूनेस्को के बारे में जानकारी दी है। और यूनेस्को ने विश्व धरोहर का प्रमाण पत्र दिया है जयपुर शहर को जो कि राजस्थान की राजधानी है। इसे गुलाबी शहर के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, यूएन जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी ब्रिटेन देश में यूएन जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है। फ्रेंड्स यहाँ पे ब्रिटेन देश आया है, राजधानी इसकी लंदन है और यहाँ की जो करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग है। यहाँ पे वर्ड आया है यूएन, इसका फुल फॉर्म यूनाइटेड नेशन होता है, यूनाइटेड नेशन होता है और हिंदी में इसको संयुक्त राष्ट्र भी कहते हैं। इसकी जो फ्रेंड स्थापना हुई थी वो 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसके जो फ्रेंड सदस्य देश है ना वो 193 है और इसका जो मुख्यालय है फ्रेंड्स वो न्यूयॉर्क शहर में है जो कि यूएसए देश में है और वर्तमान में अध्यक्ष है एंटोनियो गुटेरस, ये भी आपने याद रखना है। खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2020 की मेजबानी कौन करेगा? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी लद्दाख। लद्दाख जो है केंद्र शासित प्रदेश है भारत का, ये खेल खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2020 की मेजबानी करेगा।
भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी राधाकिशन दमानी। राधाकिशन दमानी जो है ये भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं और ये डी मार्ट कंपनी के मालिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य सरकार ने अपने कर्मचारियों को एक सप्ताह में केवल पाँच दिन कार्य करने का ऐलान किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य सरकार ने अपने कर्मचारियों को एक सप्ताह में केवल पाँच दिन कार्य करने का ऐलान किया है। किस शहर में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2020 शुरू हुई है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए नई दिल्ली। नई दिल्ली शहर में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2020 जो है वो शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2020 में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी 77। भारत जो है सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2020 में 77 स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। प्रधानमंत्री का नया सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, अमरजीत सिन्हा और भास्कर खुलबे। अमरजीत सिन्हा और भास्कर खुलबे को प्रधानमंत्री का नया सलाहकार नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाया है? सही आंसर है ऑप्शन ए छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य की सरकार ने हुक्का बार पर प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन किस राज्य में हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश राज्य में राष्ट्रीय जल सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है। किस शहर में बायो एशिया समिट 2020 का शुभारंभ हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए हैदराबाद। हैदराबाद शहर में बायो एशिया समिट 2020 का शुभारंभ किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हज प्रक्रिया को 100% डिजिटल बनाने वाला पहला देश कौन सा बना है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए भारत। हमारा देश भारत जो है ये हज प्रक्रिया को 100% डिजिटल बनाने वाला पहला देश बन गया है। फ्रेंड्स ये जो हज है मुसलमानों का तीर्थ स्थल है और ये हज जो है सऊदी अरब देश में स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस देश ने बैरी ओ फ्रेल को अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश ने बैरी ओ फ्रेल को अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया देश आया है, राजधानी इसकी कैनबरा है, ठीक है, राजधानी कैनबरा है और यहाँ की जो करेंसी है वो ऑस्ट्रेलियाई डॉलर है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश ने क्रूज मिसाइल राड टू का सफल परीक्षण किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए पाकिस्तान। पाकिस्तान देश ने क्रूज मिसाइल राड टू का सफल परीक्षण किया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य सरकार ने ग्लास फ्लोर सस्पेंशन ब्रिज बनाने की घोषणा करी है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य की सरकार ने ग्लास फ्लोर सस्पेंशन ब्रिज बनाने की घोषणा करी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी 10 फरवरी। 10 फरवरी को हर साल विश्व दलहन दिवस के रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग गया होगा, सभी क्वेश्चन आपके exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ा रहा हूँ, एक सेकंड भी आपका वेस्ट किए बिना। वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर भी ज़रूर करिए। किस राज्य की सरकार ने भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दी है? सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दी है। किस शहर में देश का सबसे बड़ा वायु गुणवत्ता निगरानी नेटवर्क स्थापित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए मुंबई शहर। मुंबई शहर में सबसे बड़ा वायु गुणवत्ता निगरानी नेटवर्क को शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने अपने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में पाँच प्रतिशत की वृद्धि करी है? सही आंसर है ऑप्शन ए उड़ीसा। उड़ीसा राज्य की सरकार ने अपने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में पाँच प्रतिशत की वृद्धि करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसे प्रसिद्ध इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए सोहिनी शास्त्री। सोहिनी शास्त्री इस इनको प्रसिद्ध इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, ये जो अवार्ड्स वाले क्वेश्चंस होते हैं ना, पुरस्कार वाले क्वेश्चन होते हैं, exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, तिडजन थियम ने किस कंपनी के सीईओ पद से इस्तीफा दिया है? सही आंसर है option D Credit Suisse. Credit Suisse company के सीईओ के पद से इस्तीफा दिया है तिडजन थियम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य सरकार ने स्कूल छात्रों के लिए इंटर्नशिप योजना को शुरू किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने स्कूल छात्रों के लिए इंटर्नशिप योजना को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, तैंतीसवां अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन बी इथियोपिया। इथियोपिया देश में तैंतीसवां अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है। इथियोपिया जो है अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है और यहाँ की जो फ्रेंड्स करेंसी है वो अदीस अबाबा है और यहाँ की जो फ्रेंड्स यहाँ की जो राजधानी है वो अदीस अबाबा है और यहाँ की जो करेंसी है वो इथोपियन बिर है और यहाँ के जो प्रधानमंत्री है उनका नाम है अबी अहमद अली, जिनको नोबेल शांति पुरस्कार भी दिया गया है 2019 का।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 12 फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने पढ़ने की आदतों को बढ़ावा देने के लिए रीडिंग मिशन का शुभारंभ किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए हरियाणा। हरियाणा राज्य की सरकार ने पढ़ने की आदतों को बढ़ावा देने के लिए रीडिंग मिशन का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, आईसीएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी अतुल कुमार गुप्ता। अतुल कुमार गुप्ता को आईसीएआई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय पर्यटन विकास निगम ने किस राज्य के साथ समझौता किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी गुजरात। गुजरात राज्य के साथ समझौता किया है भारतीय पर्यटन विकास निगम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य ने 20 फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया है? सही आंसर है ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश राज्य जो है इसने 20 फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया है। ये क्वेश्चन भी आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एच आर एम एस नामक मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए भारतीय रेलवे। भारतीय रेलवे ने एच आर एम एस नामक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना भारतीय रेलवे की बात हुई है। भारतीय रेलवे को हम इंडियन रेलवे भी कहते हैं। भारतीय रेलवे की स्थापना जो हुई थी 16 अप्रैल 1853 को हुई थी और इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है ये नई दिल्ली में स्थित है। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और वर्तमान में जो रेलवे मंत्री हैं पीयूष गोयल हैं, ये आपने याद रखना है। पीयूष गोयल वर्तमान में रेलवे मंत्री हैं और रेलवे बोर्ड के दो रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है विनोद कुमार यादव और R P F S, R P F S के महानिदेशक हैं अरुण कुमार, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने जेल के कैदियों के लिए रेडियो स्टेशन शुरू करने की घोषणा करी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल राज्य की सरकार ने जेल के कैदियों के लिए रेडियो स्टेशन शुरू करने की घोषणा करी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी मुंबई शहर में ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन को आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, आईओसी ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी पुलेला गोपीचंद। पुलेला गोपीचंद को आईओसी ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है आईओसी, वर्ड आया है आईओसी, इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। यहाँ पे लिख देता हूँ इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, ठीक है, और हिंदी में बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति। इसकी जो फ्रेंड स्थापना हुई थी ना, वो हुई थी 23 जून 1984 को। 23 जून 1984 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है ल्यूसाने में है। ल्यूसाने कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड देश में है, यह आपने याद रखना है। और वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है थॉमस बाच। यहाँ पर लिख देता हूँ, वर्तमान में अध्यक्ष हैं थॉमस बाच और महानिदेशक का नाम है क्रिस्टोफ कैपर, ठीक है, नाम आपने याद रखना है, क्रिस्टोफ कैपर आईओसी के वर्तमान में अध्यक्ष हैं, जितने ओलंपिक खेल को आईओसी रेगुलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2020 कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी भुवनेश्वर। भुवनेश्वर शहर में बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2020 को आयोजित किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है बिम्स्टेक। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, और इसकी स्थापना हुई थी 6 जून 1997 को, और इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है ढाका में है। ढाका कहाँ पे है? बांग्लादेश में है। और बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2020 का आयोजन भुवनेश्वर शहर में हुआ है, जो कि ओडिशा राज्य की राजधानी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, आईसीसी टी ट्वेंटी महिला रैंकिंग में कौन शीर्ष पर है? सही आंसर इसका option D Suzie Bates. Suzie Bates जो हैं ये आईसीसी टी ट्वेंटी महिला रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर हैं। किस राज्य की सरकार ने किसानों और मजदूरों के लिए अटल कैंटीन खोलने की घोषणा करी है? सही आंसर है ऑप्शन सी हरियाणा। हरियाणा राज्य की सरकार ने किसानों और मजदूरों के लिए अटल कैंटीन खोलने की घोषणा करी है। सभी फॉर्मेट्स के 100 मैच खेलने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर है इसका option A Ross Taylor. Ross Taylor जो हैं सभी फॉर्मेट्स के 100 मैच खेलने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, आईओसी ने कच्चे तेल के खरीद के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी रूस देश के साथ। आईओसी ने कच्चे तेल के खरीद के लिए रूस के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ग्लोबल बिजनेस समिट का छठा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। नई दिल्ली में ग्लोबल बिजनेस समिट का छठा संस्करण आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सतहत्तरवीं नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी जोशना चिनप्पा। जोशना चिनप्पा ने सतहत्तरवीं नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 20 फरवरी। 20 फरवरी को विश्व सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मनाया गया है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कोलकाता की ईस्ट वेस्ट मेट्रो लाइन का उद्घाटन किसने किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए पीयूष गोयल, वर्तमान में भारत, वर्तमान में रेलवे मंत्री हमारे देश के, इन्होंने ईस्ट वेस्ट मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व पेंगोलिन दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए 15 फरवरी को विश्व पेंगोलिन दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, डिफिकल्ट डायलॉग के पांचवें संस्करण का शुभारंभ कहां पर हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी गोवा में। गोवा में डिफिकल्ट डायलॉग के पांचवें संस्करण का शुभारंभ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बीसवें लॉरियस अवार्ड्स में बेस्ट सपोर्टिंग का खिताब किसने जीता है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर ने बीसवें लॉरियस अवार्ड्स में बेस्ट सपोर्टिंग, बेस्ट सपोर्टिंग का खिताब जीता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया गया है? आंसर है ऑप्शन बी 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ESPN India awards में स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है option D PV Sindhu. PV Sindhu ने ESPN India awards में स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सोने का विशाल भंडार खोजा गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए सोनभद्र। उत्तर प्रदेश का जिला है सोनभद्र, यहाँ पर सोने का विशाल भंडार को खोजा गया है। फिनलोपी कोजियानो ने किस बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री के पद से इस्तीफा दिया है? आंसर है option A World Bank. World Bank के मुख्य अर्थशास्त्री पद के पद से इस्तीफा दिया है फिनलेपो कोजियानो ने। फ्रेंड्स यहाँ पे ना विश्व बैंक आया है, विश्व बैंक को हम वर्ल्ड बैंक भी कहते हैं, ठीक है। और आपको इसका हेडक्वार्टर पता होना चाहिए और वर्तमान में अध्यक्ष कौन है ये पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है आपके exam के लिए। विश्व बैंक की स्थापना हुई थी जुलाई 1944 को, जुलाई 1944 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर फ्रेंड्स वाशिंगटन डीसी में है जो कि अमेरिका देश में स्थित है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं David Malpass. Mystic Kalinga award से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर इसका ऑप्शन ए मनोज दास। मनोज दास को मिस्टिक कलिंग अवार्ड से सम्मानित किया गया है। विज्ञान में महिलाओं एवं बाल, बालिकाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? आंसर है ऑप्शन सी 11 फरवरी। 11 फरवरी को विज्ञान में महिलाओं एवं बालिकाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में भारत ने कौन सा पदक जीता है? आंसर है इसका ऑप्शन सी कांस्य पदक। बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में, में भारत ने कांस्य पदक जीता है।
चित्र भारती फ़िल्म महोत्सव का आयोजन किस शहर में हुआ है? आंसर है ऑप्शन बी अहमदाबाद। अहमदाबाद शहर में चित्र भारती फ़िल्म महोत्सव का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने एलजीबीटी लोगों की जनगणना करने की घोषणा करी है? आंसर है ऑप्शन ए नेपाल देश। नेपाल देश ने एलजीबीटी लोगों की जनगणना करने की घोषणा करी है। एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गुमशुदा महिलाओं की संख्या किस राज्य में है? आंसर है इसका ऑप्शन ए महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य में एनसीबी एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गुमशुदा महिलाओं की संख्या जो है महाराष्ट्र राज्य में है। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है एनसीआरबी। एनसीआरबी का फुल फॉर्म होता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे एनसीआरबी आया है, इसका फुल फॉर्म मैंने आपको नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो बताया। हिंदी में फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो। इसकी जो स्थापना हुई थी ना फ्रेंड्स, वो हुई थी 11 मार्च 1986 को, और इसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में स्थित है। और इसके जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनका नाम है रामफल, रामफल पवार। ठीक है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य के जिले ने प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लिए कार्यान्वयन के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी असम। असम राज्य के जिले ने प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लिए कार्यान्वयन के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए दो मिलियन डॉलर की निधि की मंजूरी दी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए एडीबी। एडीबी ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए दो मिलियन निधि की मंजूरी दी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना एडीबी की बात हुई है। एडीबी का फुल फॉर्म होता है एशियन डेवलपमेंट बैंक और हिंदी में बोलते हैं इसको एशियाई विकास बैंक। इसकी जो फ्रेंड्स स्थापना हुई थी 19 दिसंबर 1966 को हुई थी। इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है ना वो मनीला में है। मनीला में, मनीला जो है फिलीपींस देश में है। और फ्रेंड्स मनीला के मनीला शहर जो है इसके पास जगह है मंडलुयोंग, यहाँ पर विश्व बैंक का हेडक्वार्टर है। और इसके सदस्य देश जो हैं 68 हैं और अध्यक्ष जो हैं मासात्सुगु असाकावा हैं। राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप को किसने जीता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, आदित्य मेहता और विद्या पिल्लई। आदित्य मेहता और विद्या पिल्लई ने राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, डैन डेविड पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सी गीता सेन। गीता सेन ने डैन डेविड पुरस्कार को जीता है।
म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? सही आंसर है option D S Jaishankar. S Jaishankar ने म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। किस राज्य सरकार ने ओलंपिक खेलों से स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को छः छः करोड़ रुपए देने की घोषणा करी है? आंसर है ऑप्शन ए हरियाणा राज्य की सरकार ने ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को छः करोड़ रुपए देने की घोषणा करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मूडीज ने 2020 में भारत की जीडीपी, जीडीपी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट और हिंदी में होता है सकल घरेलू उत्पाद, वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? आंसर है ऑप्शन बी 5.4%, इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने भारत 2020 और इंडिया 2020 पुस्तकों का विमोचन किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर ने भारत 2020 और इंडिया 2020 पुस्तकों का विमोचन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश के प्रधानमंत्री लियो वराडकर ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी आयरलैंड। आयरलैंड देश के प्रधानमंत्री लियो वराडकर ने अपने पद से इस्तीफा दिया है। फ्रेंड्स, जब आप ये पूरा वीडियो देख लोगे तो आपको कहीं पे नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही पीडीएफ डाउनलोड करने की टेंशन है। बस आपको क्या करना है कि जो मेरा वेबसाइट है वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हो, ठीक है, W W W dot Ravi study I Q G K dot com, ठीक है, Ravi study I Q G K dot com, यहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कोरोना वायरस को अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसने करी है? सही आंसर इसका option B W H O. W H O ने कोरोना वायरस को अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना डब्ल्यू एच ओ की बात हुई है। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में बोलते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन, और इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को, और इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है जिनेवा शहर में है और जिनेवा जो है स्विट्जरलैंड देश में स्थित है, और वर्तमान में अध्यक्ष हैं टेड्रोस एधानोम, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अजय बिसारिया को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी कनाडा। कनाडा देश में अजय बिसारिया को भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, आईसीसी टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में कौन शीर्ष स्थान पर रहे हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी विराट कोहली, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान है, ये आईसीसी टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहे हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में काला घोड़ा उत्सव का 21वां संस्करण शुरू हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी मुंबई शहर में काला घोड़ा उत्सव का 21वां संस्करण शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सीबीआईसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option A M Ajit Kumar. M Ajit Kumar जो हैं सीबीआईसी के नए अध्यक्ष बने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है सीबीआईसी, इसका फुल फॉर्म होता है central board of indirect taxes and customs. Hindi में होता है केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड। इसकी स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1944 को और इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में अध्यक्ष हैं एम अजीत कुमार, ठीक है, जो मैंने जो हमारा क्वेश्चन भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में सरकार ने मेजर पोर्ट वधावन की स्थापना की मंजूरी दी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन सी महाराष्ट्र राज्य में सरकार ने सबसे मतलब एक बड़े पोर्ट, पोर्ट का नाम है वधावन पोर्ट, इसकी स्थापना की मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी अमेरिका। अमेरिका देश जो है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में शीर्ष स्थान पर रहा है। किस महिला अंतरिक्ष यात्री ने अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने का रिकॉर्ड बनाया है? सही आंसर इसका option A Christina Koch. Christina Koch जो है इनका संबंध नासा से है, ठीक है, और ये महिला अंतरिक्ष यात्री है और इन्होंने अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने का रिकॉर्ड बनाया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि विश्व कुष्ठ दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी 30 जनवरी को विश्व कुष्ठ दिवस के रूप में मनाया गया है। किस देश ने आधिकारिक तौर पर यूरोपीय संघ की सदस्यता छोड़ दी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए ब्रिटेन देश। ब्रिटेन देश ने आधिकारिक तौर पर यूरोपीय संघ की सदस्यता छोड़ दी है। किस राज्य में तीन दिवसीय नर्मदा महोत्सव शुरू हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश राज्य में तीन दिवसीय नर्मदा महोत्सव शुरू हुआ है। तटीय सुरक्षा अभ्यास माल्टा अभियान का आयोजन कहां पर हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन डी कोलकाता। कोलकाता में तटीय सुरक्षा अभ्यास माल्टा अभियान का आयोजन हुआ है। असम राइफल्स ने किस राज्य में विशेष युद्ध स्मारक का निर्माण किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी नागालैंड। नागालैंड राज्य में असम राइफल्स ने विशेष युद्ध स्मारक का आयोजन किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, विनय मोहन किस देश में भारत के अगले राजदूत नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए नेपाल। नेपाल हमारा पड़ोसी देश है, यहाँ पर विनय मोहन जो है भारत के अगले राजदूत नियुक्त हुए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे ना नेपाल देश की बात हुई है, राजधानी काठमांडू है यहाँ पे, यहाँ की, ठीक है, और यहाँ की जो करेंसी है नेपाली रुपया है। और फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि जो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, ये भी नेपाल में स्थित है और इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है नेपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने 4 फरवरी को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी श्रीलंका देश जो है इसने 4 फरवरी को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया है। गोपाल बागले किस देश में भारत के अगले उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए श्रीलंका। श्रीलंका देश में भारत के अगले उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं गोपाल बागले। जल जीवन मिशन को कहां पर लॉन्च किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में जल जीवन मिशन को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अबिदाली नीमचवाला ने किस कंपनी के सीईओ के पद से इस्तीफा दिया है? सही आंसर है इसका option D Wipro company. Wipro company के सीईओ के पद से इस्तीफा दिया है अबिदाली नीमचवाला ने। एशिया की सबसे बड़ी जापानी येन ऋण प्राप्त करने वाली कंपनी कौन सी बनी है? आंसर है ऑप्शन बी एनटीपीसी। एनटीपीसी कंपनी जो है एशिया की सबसे बड़ी जापानी येन ऋण प्राप्त करने वाली कंपनी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है ये। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना लागू करने में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है इसका ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य जो है ये प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना लागू करने वाला करने में शीर्ष स्थान पर रहा है। भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है इसका ऑप्शन ए दीपा मलिक। दीपा मलिक जो है भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष बनी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में पहला भारत अफ्रीका रक्षा सम्मेलन आयोजित किया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन सी लखनऊ। लखनऊ में पहला भारत अफ्रीका रक्षा सम्मेलन आयोजित किया गया है। किस कंपनी के सीईओ जेफ वैनर ने इस्तीफा दिया है? आंसर है इसका option B LinkedIn. LinkedIn company के सीईओ जेफ वैनर ने इस्तीफा दिया है। किस राज्य ने जूनियर नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप जीता है? आंसर है इसका ऑप्शन बी कर्नाटक। कर्नाटक राज्य ने जूनियर नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ऑस्कर गेस्ट सेगमेंट में ऑर्केस्ट्रा आयोजित करने वाली पहली महिला कौन बनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए आइमर नून। आइमर नून जो है ऑस्कर गेस्ट सेगमेंट में ऑर्केस्ट्रा आयोजित करने वाली पहली महिला बनी है।
किस शहर में पंद्रहवां ई शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है? आंसर इसका ऑप्शन डी मुंबई शहर में। मुंबई शहर में पंद्रहवां ई शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है। खादी घड़ियों का विशेष संस्करण किसने लॉन्च किया है? आंसर है ऑप्शन सी नितिन गडकरी ने खादी घड़ियों का विशेष संस्करण लॉन्च किया है। भारत और किस देश के बीच संप्रीति अभ्यास का नौवां संस्करण आयोजित हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए बांग्लादेश। भारत और बांग्लादेश के बीच संप्रीति अभ्यास का नौवां संस्करण आयोजित किया गया है। फ्रांस के प्रतिष्ठित सम्मान Knight of the Order of Arts and Letters से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है ऑप्शन ए संजना कपूर। संजना कपूर को फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान Knight of the Order of Arts and Letters से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हितेश चंद्र अवस्थी को किस राज्य का अंतरिम पुलिस महानिदेशक डीजीपी नियुक्त किया गया है? आंसर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश राज्य का। हितेश चंद्र अवस्थी को उत्तर प्रदेश का अंतरिम पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 को किसने पेश किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए निर्मला सीतारमन। हमारे देश की महिला वित्त मंत्री हैं, इन्होंने आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 को पेश किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया गया है? आंसर इसका ऑप्शन ए 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस के रूप में मनाया गया है। किस बैंक ने स्वयं सेवा वितरण सुविधा आई बॉक्स शुरू किया है? आंसर इसका ऑप्शन सी आईसीआईसीआई। आईसीआईसीआई बैंक ने स्वयं सेवा वितरण सुविधा आई बॉक्स को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने डोर स्टेप पेंशन वितरण वितरण योजना शुरू किया है? आंसर है ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश राज्य की सरकार ने डोर स्टेप पेंशन वितरण योजना को शुरू किया है। एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2019 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है ऑप्शन डी तेलंगाना। तेलंगाना राज्य जो है एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2019 में शीर्ष स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 का खिताब किसने जीता है? आंसर है ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच जो है इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 का खिताब जीता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मध्य प्रदेश के किशोर कुमार सम्मान 2018 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन ए वहीदा रहमान। वहीदा रहमान जो है इनको मध्य प्रदेश के किशोर किशोर कुमार सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में सबसे बड़े ग्रामीण तकनीकी उत्सव का आयोजन किया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन ए तेलंगाना। तेलंगाना राज्य में सबसे बड़े ग्रामीण तकनीकी उत्सव का आयोजन किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसने पहला Mathrubhumi Mathrubhumi book of the year पुरस्कार जीता है? आंसर है इसका ऑप्शन ए विनोद शुक्ला। विनोद शुक्ला ने पहला Mathrubhumi book of the year पुरस्कार जीता है। भारत और दक्षिण कोरिया के बीच मंत्री स्तरीय रक्षा वार्ता कहाँ शुरू हुई है? आंसर है इसका ऑप्शन सी नई दिल्ली में। भारत और दक्षिण कोरिया के बीच मंत्री स्तरीय रक्षा वार्ता जो है नई दिल्ली में शुरू हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, नाडा ने भारतीय पहलवान रविंद्र सिंह पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया है? आंसर है इसका ऑप्शन सी चार साल का। नाडा ने भारतीय पहलवान रविंद्र सिंह पर चार साल का प्रतिबंध लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एटीपी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहे हैं? आंसर है इसका ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच जो है ये एटीपी रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहे हैं। किस राज्य की सरकार ने जन सेवा कार्यक्रम शुरू किया है? आंसर इसका ऑप्शन सी कर्नाटक। कर्नाटक राज्य की सरकार ने जन सेवा कार्यक्रम शुरू किया है। अमिताभ भट्ट को किस कंपनी का सीईओ बनाया गया है? आंसर इसका option A H A L. H A L का फुल फॉर्म होता है हिंदुस्तान हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ठीक है, और इसके जो नए सीईओ बने हैं अमिताभ भट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फिच रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2020 2021 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? आंसर इसका ऑप्शन बी 5.6%। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं इस वीडियो का, और इसके बाद मैं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से रिवीजन भी करवाने वाला हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय गांधी कुष्ठ रोग पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर इसका ऑप्शन ए एन एस धर्म शक्ति को अंतर्राष्ट्रीय गांधी कुष्ठ रोग पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 223 क्वेश्चन करवाए जो कि फरवरी महीने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, ठीक है, मतलब फरवरी महीने के सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे 222 जो मैंने आपको अभी करवाए हैं। मैंने आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ाया, एक सेकंड भी मैंने आपका वेस्ट नहीं किया है। फ्रेंड्स, अब इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है रिवीजन। जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए अब आपको एक बार रिवीजन करवा देता हूँ फटाफट से, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाए और याद भी हो जाए। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि आपको इन सभी क्वेश्चंस के जो को ना कहीं पे लिखने की ज़रूरत नहीं है, बहुत टाइम वेस्ट होता है, ना ही नोट्स बनाने की ज़रूरत है। बस आपको क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो लिखा लिखा मटेरियल है ना आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। वेबसाइट आपको ना गूगल पे सर्च करना है W W W dot Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com, ठीक है। ये आपको सर्च करना है गूगल पे, और यहाँ पे जाके फ्रेंड्स आप ये current affairs पढ़ सकते हो, जनवरी का भी पढ़ सकते हो, फरवरी का भी पढ़ सकते हो, मतलब हर महीने current affair पढ़ सकते हो, साइंस भी पढ़ सकते हो, जीके, मैथ्स सब कुछ पढ़ सकते हो इस वेबसाइट पे जाके, ठीक है। तो इसको आपको सर्च करना है अभी। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं रिवीजन। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस स्मार्टफोन कंपनी ने इसरो की नाविक तकनीक का उपयोग करने की घोषणा की है? आंसर है शाओमी।
धन लक्ष्मी बैंक के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? आंसर इसका सुनील गुरबख्शानी। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका 24 फरवरी को। हाल ही में आईसीसी ने किस देश के खिलाड़ी अल बलूशी पर सात साल का बैन लगाया है? आंसर इसका ओमान। किस राज्य में लोसर उत्सव को मनाया गया है? आंसर इसका हिमाचल प्रदेश। हाल ही में कैथरीन जॉनसन का निधन हुआ है, वह कौन थी? आंसर है नासा की गणितज्ञ। एनएचपीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर इसका अभय कुमार। विश्व एनजीओ दिवस कब मनाया गया है? आंसर इसका 27 फरवरी को। भारत और किस देश के बीच संयुक्त वायुसेना अभ्यास इंद्रधनुष शुरू हुआ है? आंसर है ब्रिटेन। आरबीआई ने किस बैंक को बिना अनुमति के नई शाखाओं खोलने की मंजूरी दी है? आंसर है बंधन बैंक। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? आंसर इसका 28 फरवरी को। पीवी सिंधु को किस राज्य ने अपनी एंटी करप्शन हेल्पलाइन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? आंसर इसका आंध्र प्रदेश। अभिषेक सिंह अभिषेक सिंह को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? आंसर है वेनेजुएला। किस कंपनी को राम मंदिर निर्माण की ज़िम्मेदारी मिली है? आंसर इसका एलएनटी। किस शहर ने एससीओ की नौवीं रक्षा और सुरक्षा विशेषज्ञ कार्यकारी समूह की बैठक की मेजबानी की है? आंसर है इस्लामाबाद। हिंदी भाषा में आस्क दिशा चैट बॉक्स किसने शुरू किया है? आंसर है आईआरसीटीसी। ट्विटर पर सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? आंसर है विराट कोहली। एम वेंकैया नायडू ने पुस्तक डेथ एंड इनसाइड स्टोरी का विमोचन किया है। इसके लेखक कौन है? आंसर है सदगुरु। किस राज्य की सरकार ने छात्रों के लिए जगन्नाथ वासुदेव योजना को शुरू किया है? आंसर है आंध्र प्रदेश। जावेद अशरफ को किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया है? आंसर है फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। फ्रेंड्स, जो आप मेरा वेबसाइट है, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसको, आप इसको जाके रीड भी कर सकते हो वेबसाइट पे जाके www.ravistudyiqgk.com पर, ठीक है? आपको कोई पीडीएफ डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ से जाके आप रीड कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कौन सा देश सभी महिलाओं को मुफ़्त सैनिटरी उत्पाद मुफ़्त देने की घोषणा की है? आंसर है इसका स्कॉटलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला प्रोटीन दिवस कब मनाया गया है? आंसर इसका 27 फरवरी। सबसे ज़्यादा फ़िल्मों को एडिट करके अपना नाम लिम्का बुक ऑफ़ रिकॉर्ड्स में शामिल किसने किया है? आंसर है श्रीकर प्रसाद ने। वतन को जानो कार्यक्रम का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? आंसर इसका जम्मू कश्मीर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सतत विकास लक्ष्य सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? सही आंसर है असम में। दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स 2020 में बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड किसने जीता है? आंसर है सुपर थर्टी। माइक्रोसॉफ्ट ने दिव्यांगों को ट्रेनिंग देने के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? आंसर है एसबीआई। किस देश ने संयुक्त राष्ट्र के अधिकार प्रस्ताव से खुद को अलग कर लिया है? आंसर है श्रीलंका। भारत के किस रेलवे स्टेशन पर एक स्क्वाट मशीन को लगाया गया है? आंसर इसका नई दिल्ली का आनंद विहार रेलवे स्टेशन। वाहनों के लिए यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दुनिया के दूसरे सबसे युवा अरबपति कौन बने हैं? आंसर है रितेश अग्रवाल। विश्व चिंतन दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 22 फरवरी को। W B R golden era of Bollywood सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है मनोज कुमार को। यूएस इंडिया बिज़नेस काउंसिल ने किसे अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? आंसर है विजय आडवाणी। ए ए एफ़ पी का कैटवेब पुरस्कार किसने जीता है? आंसर है सौरभ त्यागी ने। ए आई बी ए विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? आंसर है रूस। नेचर रैंकिंग इंडेक्स 2020 में कौन शीर्ष पर रहा है? आंसर है सी एस I R. किस राज्य की सरकार ने अपने स्कूलों में पॉक्सो सेल स्थापित करने की घोषणा की है? आंसर है बिहार। अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? आंसर है इसका नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पीएम किसान मोबाइल ऐप का शुभारंभ किसने किया है? आंसर है नरेंद्र सिंह तोमर ने। भारत के पहले तैरते घाट का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? आंसर है गोवा राज्य में। चौंतीसवां कान ओपन शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता है? आंसर है डी गुकेश। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रीक मचार किस देश के नए उपराष्ट्रपति बने हैं? आंसर है दक्षिण सूडान। कौन सा देश 2022 की राष्ट्रमंडल निशानेबाजी और तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? आंसर है भारत। किस राज्य की सरकार ने एक भारत श्रेष्ठ भारत क्लब की स्थापना की है? आंसर है तेलंगाना। रेस 2022 शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में हुआ है? आंसर है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दुनिया के सबसे बुज़ुर्ग व्यक्ति चितस्टू वतनबे का निधन हुआ है, वह किस देश के थे? आंसर है जापान। एस ई आर बी महिला उत्कृष्टता पुरस्कार किसने जीता है? आंसर है डॉक्टर नीति कुमार। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार रैगिंग के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है उत्तर प्रदेश।
हाल ही में जारी world wide educating for the future index में भारत कौन से स्थान पर रहा है? आंसर है पैंतीसवें स्थान पर। किस राज्य की सरकार ने थाई मांगूर मछली के उत्पादन केंद्रों को समाप्त करने की घोषणा की है? आंसर है महाराष्ट्र। मिस दीवा यूनिवर्स 2020 का ताज किसने जीता है? आंसर है एडलिन कैस्टेलिनो। किस देश के पूर्व राष्ट्रपति होस्नी मुबारक का निधन हुआ है? आंसर है मिस्र। किसने टॉप फसल कीमतों की निगरानी के लिए M I E W S portal launch किया है? आंसर है Harsimrat Kaur Badal. WhatsApp chat box का इस्तेमाल करने वाली पहली बीमा कंपनी कौन सी बनी है? भारती एक्सा। एस एन श्रीवास्तव को किस शहर का नया कमिश्नर नियुक्त किया गया है? आंसर है नई दिल्ली। किसे विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? आंसर है जादव पाइंग। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य ने उड़ान के तहत पहली हेलीकॉप्टर सेवा को शुरू किया है? आंसर है उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया गया है? आंसर इसका 13 फरवरी को। दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? आंसर इसका अहमदाबाद में। विश्व की तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी बनी है? हिंदी। राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है नृत्य गोपाल दास। एफएटीएफ ने किस देश को ग्रे लिस्ट में बनाए रखने का फैसला किया है? आंसर है पाकिस्तान। किस देश की सेना ने दुनिया का पहला बुलेट प्रूफ हेलमेट विकसित किया है? आंसर है भारत। प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? आंसर है सुषमा स्वराज। यूएई के अगले क्रिकेट निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है रॉबिन सिंह को। मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 19 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ शुरू हुए हैं? आंसर है ओडिशा। किस देश ने फिलिप बार्टन को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है? आंसर है ब्रिटेन। ऋषि सुनक किस देश के नए वित्त मंत्री बने हैं? आंसर है ब्रिटेन। किस कंपनी ने भूषण पावर का अधिग्रहण किया है? आंसर है जेएसडब्ल्यू स्टील। आईडीएसए का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? आंसर है मनोहर पर्रिकर। सरबवीर सिंह को किस कंपनी का नया सीईओ नियुक्त किया गया है? आंसर है पॉलिसी बाजार। स्पाइस जेट के नए सीईओ कौन, सीओओ कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है शिल्पा भाटिया। किस देश ने हवाई अड्डों पर ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगाया है? आंसर है भारत। किस राज्य ने पहले दिशा पुलिस स्टेशन को लॉन्च किया है? आंसर है इसका आंध्र प्रदेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। The thin mind map book पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? आंसर है धर्मेंद्र राय। किस राज्य की सरकार ने ड्रग माफिया से निपटने के लिए योद्धव मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? आंसर है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। जेफ बेजोस ने कितने बिलियन डॉलर के बेजोस अर्थ फंड की शुरुआत की है? आंसर है दस। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है? आंसर है इसका चार फरवरी को। विशाल रक्षा प्रदर्शनी डेफ एक्सपो, डिफेंस एक्सपो का ग्यारहवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? आंसर है लखनऊ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। आप मुझे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है। और फ्रेंड्स, जो वेबसाइट है W W W dot Ravi study I Q G K dot com, यहाँ पे जाके आप इस सारे के सारे क्वेश्चन पढ़ सकते हो और रिवीजन भी कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कोल इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है प्रमोद अग्रवाल। टोक्यो ओलंपिक में भारत के सद्भावना राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? सौरव गांगुली को। आईबीएम के नए सीईओ कौन बने हैं? Arvind Krishna. Cricket association Bengal CAB के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है अभिषेक डालमिया। जेएसडब्ल्यू का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? आंसर है ऋषभ पंत को। मोहम्मद अल्लावी को किस देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है? आंसर है इराक का। किस देश ने टिड्डियों के संकट से उबरने के लिए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? आंसर है पाकिस्तान, सोमालिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अटलांटिक महासागर को तैरकर पार करने वाले बधिर व्यक्ति कौन बनी है? आंसर है ओब्रायन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पेन गौरी लंकेश अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है इसका यूसुफ जमील। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वीवर्क का नया सीईओ कौन बने हैं? आंसर है संदीप मथारानी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आईसीसी अंडर 19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप किसने जीता है? आंसर है बांग्लादेश ने। आईसीसी वुमेन चैंपियनशिप ट्रॉफी किसने जीती है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया ने। जलवायु परिवर्तन पर वैश्विक बैठक की मेजबानी किस राज्य ने की है? आंसर है केरल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी को आधिकारिक नाम क्या दिया गया है? आंसर है कोविड 19। एयर इंडिया का नया सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है इसका राजीव बंसल को। किस राज्य की सरकार ने प्यार का पौधा अभियान शुरू किया है? आंसर है बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंबाला शहर के बस स्टैंड का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? आंसर है सुषमा स्वराज। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नई दिल्ली में थल सेना भवन का शिलान्यास किसने किया है? आंसर है राजनाथ सिंह।
भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर आयोजित हुआ है? आंसर है ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में सेलम क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है? आंसर है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, गो एयर का नया सीईओ कौन बने हैं? आंसर है विनय दुबे। किस शहर की पुलिस ने ऑपरेशन नकेल को लॉन्च किया है? आंसर है गाजियाबाद। ब्रांड मूल्यों में सबसे ज्यादा बढ़ोतरी करने वाला बैंक कौन सा बना है? आंसर है इंडसइंड बैंक। भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने हैं? आंसर है विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में प्रवासी प्रजाति पर यूएन के कॉप थर्टीन सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है? आंसर है गुजरात। टाटा टेली सर्विसेज ने किस कंपनी में विलय की घोषणा की है? आंसर है भारती एयरटेल। किस राज्य में रन फॉर इंडिया टी कार्यक्रम का आयोजन हुआ है? आंसर है त्रिपुरा। किस देश ने भाषा आंदोलन के शहीदों की याद में शहीद दिवस मनाया है? आंसर है बांग्लादेश। 2021 जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? आंसर है भारत। किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडर के लिए अलग पहचान पत्र जारी करने की घोषणा की है? आंसर है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एनएसआईएल का नया अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है जी नारायणन। किस राज्य की सरकार ने कोरोना वायरस को राज्य आपदा घोषित किया है? आंसर है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस शहर को यूनेस्को ने विश्व धरोहर का प्रमाण पत्र दिया है? आंसर है जयपुर। यूएन जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ है? आंसर है ब्रिटेन। खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2020 की मेजबानी कौन करेगा? आंसर है लद्दाख। भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? आंसर है राधा किशन दमानी। किस राज्य सरकार ने अपने कर्मचारियों को एक सप्ताह में केवल पाँच दिन कार्य करने का ऐलान किया है? आंसर है महाराष्ट्र। किस शहर में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2020 शुरू हुई है? आंसर है नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है नॉर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री का नया सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है इसका अमरजीत सिन्हा और भास्कर खुलबे। किस राज्य की सरकार ने हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाया है? आंसर है छत्तीसगढ़। राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन किस राज्य में हुआ है? आंसर है मध्य प्रदेश। किस शहर में बायो एशिया समिट 2020 का शुभारंभ हुआ है? आंसर है हैदराबाद। हज प्रक्रिया को 100% डिजिटल बनाने वाला देश का पहला देश कौन सा बना है? आंसर है भारत। किस देश ने बैरी ओ फ्रेल को अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है? आंसर है इसका ऑस्ट्रेलिया।
किस देश ने क्रूज मिसाइल रैट टू का सफल परीक्षण किया है? आंसर है पाकिस्तान। किस राज्य सरकार ने ग्लास फ्लोर सस्पेंशन ब्रिज बनाने की घोषणा करी है? आंसर है उत्तराखंड। विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 10 फरवरी को। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दी है? आंसर है उत्तर प्रदेश। किस शहर में देश का सबसे बड़ा वायु गुणवत्ता निगरानी नेटवर्क स्थापित किया गया है? आंसर है मुंबई। किस राज्य की सरकार ने अपने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में पाँच प्रतिशत की वृद्धि की है? आंसर है ओडिशा। किसे प्रसिद्ध इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? आंसर है सोहिनी शास्त्री। तिरजन थियम ने किस कंपनी के सीईओ पद से इस्तीफा दिया है? आंसर है क्रेडिट सुइस। किस राज्य सरकार ने स्कूल छात्रों के लिए इंटर्नशिप योजना को शुरू किया है? आंसर है उत्तर प्रदेश। तैतीसवां अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ है? आंसर है इथियोपिया। राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 12 फरवरी को। किस राज्य की सरकार ने पढ़ने की आदतों को बढ़ावा देने के लिए रीडिंग मिशन का शुभारंभ किया है? आंसर है हरियाणा। आईसीएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है अतुल कुमार गुप्ता। भारतीय पर्यटन विकास निगम ने किस राज्य के साथ समझौता किया है? आंसर है गुजरात। किस राज्य ने 20 फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया है? आंसर है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एच आर एम एस नामक मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? आंसर है भारतीय रेलवे ने। किस राज्य की सरकार ने जेल के कैदियों के लिए रेडियो स्टेशन शुरू करने की घोषणा करी है? आंसर है पश्चिम बंगाल। ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? आंसर है मुंबई में। आईओसी ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है? आंसर है पुलेला गोपीचंद। बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2020 कहाँ आयोजित हुआ है? आंसर है भुवनेश्वर में। आईसीसी टी ट्वेंटी महिला रैंकिंग में कौन शीर्ष पर है? आंसर है सूजी बैट्स। किस राज्य की सरकार ने किसानों और मजदूरों के लिए अटल कैंटीन खोलने की घोषणा करी है? आंसर है हरियाणा। सभी फॉर्मेट्स में 100 मैच खेलने वाली दुनिया की पहली खिलाड़ी कौन बनी है? आंसर है रॉस टेलर। आईओसी ने कच्चे तेल के खरीद के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? आंसर है रूस के साथ। ग्लोबल बिजनेस समिट का छठा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर है नई दिल्ली में।
सतहत्तरवीं नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप किसने जीता है? आंसर है जोशना चिनप्पा। विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 20 फरवरी को। कोलकाता की ईस्ट वेस्ट मेट्रो लाइन का उद्घाटन किसने किया है? आंसर है पीयूष गोयल ने। विश्व पेंगोलिन दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 15 फरवरी को। डिफिकल्ट डायलॉग के पांचवें संस्करण का शुभारंभ कहाँ हुआ है? आंसर है गोवा, गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बीसवें लॉरियस अवार्ड्स में बेस्ट बेस्ट सपोर्टिंग का खिताब किसने जीता है? आंसर है बेस्ट सपोर्टिंग का खिताब किसने जीता है? सचिन तेंदुलकर ने। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 21 फरवरी को। ESPN India awards में स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का खिताब किसने जीता है? आंसर है पीवी सिंधु। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सोने का विशाल भंडार खोजा गया है? आंसर है सोनभद्र। फिनलोपी कोजियानो ने किस बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री के पद से इस्तीफा दिया है? आंसर है world bank. Mystic Kalinga award से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है मनोज दास को। विज्ञान में महिलाओं एवं बालिकाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 11 फरवरी को। बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में भारत ने कौन सा पदक जीता है? आंसर है कांस्य पदक जीता है। चित्र भारती फिल्म महोत्सव का आयोजन किस शहर में हुआ है? आंसर है अहमदाबाद में। किस देश ने एलजीबीटी लोगों की जनगणना करने की घोषणा की है? आंसर है नेपाल। एनसीआरबी की की रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गुमशुदा महिलाओं की संख्या किस राज्य में है? महाराष्ट्र में। किस राज्य के जिले ने प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लिए कार्यान्वयन के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता है? आंसर है असम। किसने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए दो मिलियन डॉलर की निधि को मंजूरी दी है? आंसर है एडीबी। राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप को किसने जीता है? आंसर है आदित्य मेहता और विद्या पिल्लई। डैन डेविड पुरस्कार किसने जीता है? आंसर है गीता सेन ने। म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? आंसर है एस जयशंकर। किस राज्य सरकार ने ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को 6 करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? आंसर है हरियाणा। मूडीज ने 2020 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? 5.4 परसेंट। किसने भारत 2020 और इंडिया 2020 पुस्तकों का विमोचन किया है? आंसर है प्रकाश जावड़ेकर। किस देश के प्रधानमंत्री लियो वराडकर ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? आंसर है आयरलैंड। कोरोना वायरस को अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसने की है? आंसर है WHO.
अजय बिसारिया को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? आंसर है कनाडा। आईसीसी टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में कौन शीर्ष स्थान पर रहे हैं? आंसर है विराट कोहली। किस शहर में काला घोड़ा उत्सव का 21वां संस्करण शुरू हुआ है? आंसर है मुंबई। सीबीआईसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है एम अजीत कुमार। किस राज्य में सरकार ने नए मेजर पोर्ट वाधवन की स्थापना की मंजूरी दी है? आंसर है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है अमेरिका। किस महिला अंतरिक्ष यात्री ने अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने का रिकॉर्ड बनाया है? आंसर है क्रिस्टीना कोच। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व कुष्ठ दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 30 जनवरी को। किस देश ने आधिकारिक तौर पर यूरोपीय संघ की सदस्यता छोड़ दी है? आंसर है ब्रिटेन। किस राज्य में तीन दिवसीय नर्मदा महोत्सव शुरू हुआ है? आंसर है मध्य प्रदेश। तटीय सुरक्षा अभ्यास माल्टा अभियान का आयोजन कहां पर हुआ है? कोलकाता में। असम राइफल्स ने किस राज्य में विशेष युद्ध स्मारक का निर्माण किया है? नागालैंड। विनय मोहन किस देश में भारत के अगले राजदूत नियुक्त हुए हैं? आंसर है नेपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने 4 फरवरी को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया है? आंसर है श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गोपाल बागले किस देश में भारत के अगले उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं? आंसर है श्रीलंका। जल जीवन मिशन को कहां लॉन्च किया गया है? आंसर है जम्मू कश्मीर में। अबिदाली नीमचवाला ने किस कंपनी के सीईओ के पद से इस्तीफा दिया है? आंसर है विप्रो। एशिया की सबसे बड़ी जापानी येन ऋण प्राप्त करने वाली कंपनी कौन सी बनी है? आंसर है एनटीपीसी। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना लागू करने में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? मध्य प्रदेश। भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है दीपा मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में पहला भारत अफ्रीका रक्षा सम्मेलन आयोजित किया गया है? आंसर है लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस कंपनी के सीईओ जेफ वैनर ने इस्तीफा दिया है? आंसर है लिंक्डइन। किस राज्य ने जूनियर नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप जीती है? आंसर है कर्नाटक। ऑस्कर गेस्ट सेगमेंट में ऑर्केस्ट्रा आयोजित करने वाली पहली महिला कौन बनी है? आंसर है आइमर नून। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस शहर में पंद्रहवां ई शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है? आंसर है मुंबई। खादी घड़ियों का विशेष संस्करण किसने लॉन्च किया है? नितिन गडकरी ने। भारत और किस देश के बीच संप्रीति अभ्यास का नौवां संस्करण आयोजित हुआ है? बांग्लादेश।
फ्रांस के प्रतिष्ठित फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान Knight of the Order of Arts and Letters से किसे सम्मानित किया गया है? आर्ट्स एंड लेटर्स से सम्मानित किया गया है संजना कपूर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हितेश चंद्र अवस्थी को किस राज्य का अंतरिम पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी नियुक्त किया गया है? उत्तर प्रदेश। आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 को किसने पेश किया है? निर्मला सीतारमन। विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 2 फरवरी को। किस बैंक ने स्वयं सेवा वितरण सुविधा आई बॉक्स शुरू किया है? आंसर है आईसीआईसीआई बैंक। किस राज्य की सरकार ने डोर स्टेप पेंशन वितरण योजना शुरू किया है? आंसर है आंध्र प्रदेश। एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2019 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है तेलंगाना। ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2020 का खिताब किसने जीता है? आंसर है नोवाक जोकोविच। मध्य प्रदेश के किशोर कुमार सम्मान 2018 से किसे सम्मानित किया गया है? वहीदा रहमान को। किस राज्य में सबसे बड़े ग्रामीण तकनीकी उत्सव का आयोजन किया गया है? आंसर है तेलंगाना। किसने पहला Mathrubhumi book of the year पुरस्कार जीता है? विनोद शुक्ला। भारत और दक्षिण कोरिया के बीच मंत्री स्तरीय रक्षा वार्ता कहाँ शुरू हुई है? आंसर है नई दिल्ली में। नाडा ने भारतीय पहलवान रविंद्र सिंह पर कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? चार साल का। एटीपी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर है? आंसर है नोवाक जोकोविच। किस राज्य की सरकार ने जन सेवा कार्यक्रम शुरू किया है? आंसर है कर्नाटक। अमिताभ भट्ट को किस कंपनी का सीईओ बनाया गया है? आंसर है एचएएल। फिच रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? आंसर है 5.6 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं और ये हमारा आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का। इसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है जिसका आंसर आपने कमेंट करके देना। मैंने आपको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है फ्रेंड्स, पहले मैंने आपको पढ़ाया है, फिर रिवीजन करवाया, अब इसके बाद टेस्ट ले रहा हूँ आपसे। अंतर्राष्ट्रीय गांधी कुष्ठ रोग पुरस्कार से सम्मानित किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है एन एस धर्म शक्ति को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 223 क्वेश्चन करवाए, फिर 223 क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। फ्रेंड्स आप मुझसे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है, ठीक है। और फ्रेंड्स जो मेरा जीके का चैनल है उसका नाम है Ravi study I Q G G K current affair का चैनल है, उसका नाम है Ravi study I Q G K two point zero. इसे भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो मैंने आपको पढ़ाया है फ्रेंड्स इसे आप रिवाइज कर सकते हो। रिवाइज करने के लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना पड़ेगा, वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, W W W dot Ravi study I Q G K dot com मेरा वेबसाइट का नाम है। इस वेबसाइट पे जाके फ्रेंड्स आप ये पूरा का पूरा रीड कर सकते हो। कोई आपको पीडीएफ खरीदने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई आपको मतलब कहीं पे नोट्स बनाने की ज़रूरत है। बस आप जाके W W W dot Ravi study I Q G K dot com पर जाके पढ़ सकते हो फ्री में, ठीक है फ्रेंड्स।